नमस्कार, घरेली उप्चार में आपका स्वागत है, कहीं भी रहें, छिंता नो करें, छिंता से कोई कार्य हल नहीं होता है तो साथियों, बहुत दिनों के बाद, हमें यह जो है टोटका हांथ लगा है, और आपको मालूम होना चाहिए, कि अगर हम फेक वीडियो देना होता, तो यह वीडियो आप लोगों को मैं ब्रावर देता, लेकिन ऐसा नहीं है हमारे पास, जब तक कोई हमारे पास परमार नहीं मिलता है, तब तक हम वीडियो नहीं डालते हैं, हम भी कहीं से लाते हैं, ढूनते हैं, खोचते हैं, तब जो है आप लोगों तक पहुंचाता हूँ, तो दोस्तों, यह जो है जुआ जीतने का एक बेहत असान और कारगर है, तो दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे जरूरी बात है कि आप इस पर ध्यान दें, तो आगे हम इसका विब्रन बता रहा हूँ, तो आप इसे सुनें, बिल्कुल छोटा सा और असान है, लेकिन इसको आपको सीध करना होगा जी, सीध करने का टाइम है केवल सात दिन, तो दोस्तों, आपको यह सात दिन परियोग करना है, इस परियोग काल में आपको जुवा साटा नहीं खेलना होगा, जब आप सीध कर लेंगे, तो अठवे नौवे दिन से आप जो है, जुवा साटा खेल सकते हैं, तो सुने विब्रण को ध्यान से, सनिवार के दिन, सन्नी मंदिर जाकर, सनी देवता को सर्सो का तेल चड़ाना होगा, यह उपाय सिरिफ आपको लगतार सात दिन तक करना होगा, दोस्तों, सनिवार से आपको स्टार्ट करना है, और प्रति दिन लगतार सर्सो का तेल चड़ाना होगा, और चड़ाने से पहले, आपको यह मनो कामना सनी देव से कहना होगा, कि हम युवा साटा खेलूँगा, उसमें हमें आप जो है विज़ई बनावें, तो यह कहकर आपको सर्सो का तेल चड़ाना होगा, और सनिवार से स्टार्ट करना होगा, और लगतार साथ दिन तक करना होगा, इस साथ दिन के बीच में आप जुवा साटा नो खेलें, आपका परियोग पुरा होने के बाद ही जाकर खेलें, अगर इस बिधी बिधान को अपनाते हैं, तो आपकी जीत बेलकुल पक्की है, क्योंकि गुरहों का साथ होना जरूरी है, और जुवा साटे में सनी देव का किर्पा अत्ति महत्यो पूर जो है होता है, जिनके उपर सनी देव का किर्पा हो गया, वह जुवे साटे में कभी नहीं हारते हैं, तो दोस्तों यह बिलकुल एक सहाजा और आसान है, लेकिन यही है कि आपको साथ दिन बिलकुल नहीं खेलना होगा, तो दोस्तों इसी तरह से हम आगे भी आपको वीडियो देता रहूँगा, और आप घर बैठे वीडियो से काफी लाभ उठा सकते हैं, तो इस वीडियो में इतना ही, और हमें दिजे इजाजात, नमस्कार,